तो दे चैलेंजर्स जॉन के इस यूट्यूब चैनल पर सेमेस्टर वन के विद्यार्थियों का राजश कुमार गौतम सर के द्वारा स्वागत किया जाता है सबों को गुड मॉर्निंग जोहार सूपरभात आज इंग्लिस एई सीसी पेपर वन बिनावभाव इंवर्सिटी इसके बारे में मैं पुना चर्चा करूंगा इसके पहले मैंने एई सीसी पर एक वीडियो बनाया था जो कि आप लोगों के द्वारा काफी पसंद किया गया उसमें अच्छे खासे भीवर्स मिले और उसी को देखते हुए आज पुना उसको मैं चाहता हूं कि आप सबों के लिए एक बार यह एक अलग वीडियो बनाया है उसी में मैंने फुर और कोर और जेनरल कोर्स एंड और वोकेशनल कोर के लिए बनाया है यह वीडियो कि डियोरेशन इसका डेड़ घंटे का है इस प्रस्ण का और फुल मांक्स चालीस होता है तो जब आप इंग्लिस में एसी सी में आप इंग्लिस को चूज करेंगे तो उसमें आपको चालीस नंबर के एकजाम देने होएंगे उस चालीस अंक के परिच्छा में आपको सबसे पहला जो प्रस्ण है वो एक पैसेज पे आधारित प्रस्ण मिलेगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं एक पैसेज दिया हुआ रहेगा तक्रीबन 200 सब्दों का उसके आधार पर ऑन दबेसिस ओफ यूर रिडिंग ऑफ द अबब पैसेज मेक नोट ऑफ दे मेन पॉइंट्स एंड सप्लाय और सुटेबल टाइटल नोट मेकिंग पे मेने बहुत सारी विडियो भी डाले हैं तो इस में क्या करना कि आपको बहुत सारे को सोनोट करना है और उसको लिखना है फिर क्या करना है present the main argument of the passage in bullet format आपको जो इसका important informations है वो bullet format में आपको जो बना बना कर देना है तो 5 marks आपको इसमें मिलेंगे 5 marks इसमें दोनों मिला दिया जाए तो question 1 के लिए आपका 10 marks का यह question है यह बहुत कठीन प्रस्ट नहीं है बहुत आसान है अब दूसरे प्रस्ट की और हम आते हैं यू और रिपोर्टर ओफ न्यूजपेपर आप एक अखबार के समभाद दाता है यू विजिटेड फ्लर्ड स्ट्राइकन एरियाज आपने बाढ़ परभावित छेत्रों का दारा किया है मैध्यपर्देश में राइट ब्रीफ रिपोर्ट इन अबाउट 125-150 व को तयार करें जो आपने बाढ़ परभावित छेत्र में देखा है उस रिपोर्ट को बनाने के बाद आप जो यह सो दस नंबर पास सकेंगे बहुत अच्छे से लिखेंगे तो आठ नौ मार्क्स तो मिली जाएंगे तीसरा प्रेस्ट तीसरा प्रेस्ट जो है उसमें हम देख रहे हैं इसमें क्या है कि एक एप्लिकेशन लिखना है एक विज्यापन के बुरूत और उसमें हमको क्या करना है कि एक अपना रिज्यू में सब्मिट करना है इस एप्लिकेशन के साथ तो इसमें दिया हुआ है प्रेस्ट आगे दिया हुआ है वांटेज 250 ट्रेनी ओफिसर्स और्गनाइजिशन का नाम क्या है अस्टेट बैंक ओफ इंडिया एज कितना होना चाहिए आवेदन करने वालों का 22-30 साल अनभव कितना होना चाहिए दो से चार साल का क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन इन डिसिप्लीन एडवर्टिजमेंट नंबर यह दिया हुआ है विग्यापन संख्या डेटेट तिथी दिया हुआ है किस तिथी से विग्यापन निकाला गया है लास्ट डेट जो है फॉर्म जमा करने का 15 दिन दिया ग ले जाएंगे जो इसके प्रवंद्र झाल के पास और अब एक और प्रस्ण भी आपका दस मांक्स का रहेगा तो इस प्रकार आप 3-10 wirtta है अग्ला जो है कि यह कोझ रहेगा और इटने ही आपकेशन्द आएगा यू यूवा के इंजिनियर आप सौंट्ट वレक्यों है प्रिपेर अब बायोडेटा तो आप एक बायोडेटा या रिजूमे बनाएं अपने लिए तो इस परकार ये चार प्रस्ण का मैंने एक प्रारूप आपके सामने प्रस्तूत किया है वैसे विद्यार्थी जो बिल्कुल ने हैं और जो पहली बार समस्टर बन की परिछा दे यह इनको लिए बड़ा हेल्फुल रहेगा और बाकी नोट मेकिंग और रिजूमे बायोडेटा और बाकी सभी चीजों पर मैंने चर्चा किया हुआ है पहले के वीडियो में तो आप उसको देखें सर्च करें चैलेंज जौन में जाएं और वीडियो बायराजेसर टॉपि में प्रस्ण पूछे जाते हैं उसमें पुन्राविर्ति की चांसेज बहुत कम है क्योंकि 2016 से अभी तक देखा जाए तो ज्यादतर वर्सों के प्रस्णों में मैंने यह पाया है जब मैंने सारगर्वित तरीके से उसका अध्यन किया तो देखा कि हर एक साल के प्रस्ण भी इजली मिल जाएगा मार्केट में उसमें आंसर्स भी होते हैं गिस पेपर में तो आप इसकी तयारी करें और बहुत अच्छा फिर आप सभी एक्जाम दें जी धर्निवाब